एक होता है तुक्का लगाना। जी हाँ, बहुत से बच्चे ये बोलते हैं कि सर तुक्का लगाने का जो है ना सिस्टम, ये मतलब तुक्का हम लगाते हैं सही नहीं होता है, ऐसे नहीं है वैसे नहीं है। देखिए, हर एक चीज़ का एक सिस्टम है, ठीक है। तुक्का लगाने का सिस्टम इन द सेंस, अगर आपने पढ़ाई किया हुआ है, अगर आप पढ़े हो, अगर आपने पढ़ाई किया है तो तुक्का आप लगा सकते हो। कैसे लगा सकते हो मैं बता रहा हूँ। देखिए, तीस घंटे से भी कम का समय अब रह गया है। आज अभी बज रहा है दोपहर का ढाई जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ आपके लिए, और अब छब्बीस तारीख को यानी संडे के रोज़, यानी कि परसों, कल के बाद परसों आने वाला एक दिन के बाद दरोगा का एग्ज़ाम है। तो बहुत से बच्चों को एंग्जाइटी हो रहा होगा, आपको भी हो रहा होगा, मुझे भी होता है, मुझे भी एंग्जाइटी ये बहुत बार हुआ है एग्ज़ाम में, ये नॉर्मल सी बात है। और ये एंग्जाइटी वहीं फील कर सकते हैं जो बच्चे पढ़े हैं। जी हाँ, अगर आपने पढ़ाई करा है तो ऑब्वियस बात है, कभी भी जिस चीज़ के लिए हम लोग शिद्दत से मेहनत करते हैं ना, तो जब उस परीक्षा का जब घड़ी आता है ना, तो एक एंग्जाइटी होता है। And it's very normal, it's very normal. आपको अभी नहीं, एक हफ्ते दस दिन पहले से ये फील होने लगा होगा कि भाई हमने कुछ पढ़ा ही नहीं है, हम सब कुछ भूल गए हैं, कुछ भी हमने नहीं पढ़ा है, हम तो भाई मतलब बिल्कुल ही नील बट्टा सन्नाटा है। तो ये बहुत ही आम बात है, बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ है, आपको ये फील होता रहेगा, ये सबको होता है, लेकिन ये उनको ही होता है जो पढ़ाई करते हैं। अभी मैं कल एक वीडियो देख रहा था, कोई तो मतलब मदर थी अपने बच्चे के लिए, वो मतलब कुछ आ, मंदिर में गई और बोल रही थी पंडित जी हमारा बच्चा जो है थोड़ा सा उनको भगवान का आशीर्वाद दिला दीजिए, मतलब वो पढ़ाई करता है, उसका ये नहीं निकलता है, वो नहीं निकलता है, ऐसे नहीं वैसे नहीं। अब पंडित जी बोल रहे हैं जाइए शिवलिंग पे जाके बेलपत्र में शहद लगाइए और चिपका दीजिए। मतलब क्या ऐसे होता है क्या? मतलब <laughs> नहीं, ठीक है, आप आस्था रखिए भगवान में, हम भी रखते हैं, लेकिन हम सीधा सा एक चीज़ जानते हैं, हम भगवान, हम भोलेनाथ को मानते हैं, ठीक है, हम भोलेनाथ को मानते हैं, हम कृष्ण भगवान को मानते हैं, मतलब पर्सनली हम इन दोनों भगवान को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, मानते हैं, अपनी एक आस्था की बात है। लेकिन अगर हम पढ़े ही नहीं हैं, हम मेहनत किए ही नहीं हैं, तो हम इन पे दिन रात दूध के दूध चलाए चढ़ाएंगे लीटर लीटर, तो ये हमको पास थोड़ी करा देंगे भैया। ऐसा नहीं होता है, पढ़ना पड़ेगा। दूसरी बात है, यहाँ पे एक और बात है कि आप लोगों को एक होता है तुक्का लगाना। जी हाँ, बहुत से बच्चे ये बोलते हैं कि सर तुक्का लगाने का जो है ना सिस्टम, ये मतलब तुक्का हम लगाते हैं सही नहीं होता है, ऐसे नहीं है वैसे नहीं है। देखिए, हर एक चीज़ का एक सिस्टम है, ठीक है। तुक्का लगाने का सिस्टम इन द सेंस, अगर आपने पढ़ाई किया हुआ है, अगर आप पढ़े हो, अगर आपने पढ़ाई किया है तो तुक्का आप लगा सकते हो। कैसे लगा सकते हो मैं बता रहा हूँ। देखिए, अगर आपने पढ़ा है चीज़ों को, तो जब कोई भी क्वेश्चन आएगा तो वहाँ पे ऑब्वियस बात है, तुक्का लगाना मतलब ऐसा नहीं है जय माता दी ए सही, ऐसे नहीं होता है भाई। तुक्का लगाने का मतलब है कि आपको एलिमिनेट करना होता है, ठीक है, एलिमिनेट करना होता है। अब एज एग्जांपल इक्ता प्रथा किसने स्टार्ट करी है? इल्तुतमिश ने करी है, ठीक है। सिजदा पाबॉस किसने स्टार्ट किया है? बलबन ने किया है। तो अगर आपने ये पढ़ा हुआ है तभी तो आप एलिमिनेट भी मिनेट भी कर पाओगे या कुछ कर पाओगे। लेकिन अगर आपने पढ़ा ही नहीं है, अब बाजार प्रणाली किसने स्टार्ट किया, ठीक है, तो अलाउद्दीन खिल-, खिलजी ने इसको स्टार्ट किया हुआ था। अब ये अगर आपने पढ़ा ही नहीं है तो आप कैसे करोगे? सबसे पहले तो ये चीज़ है। दूसरी एक और यहाँ पे चीज़ आती है वैसे बच्चों के लिए जो बिल्कुल ही ऑब्जेक्टिव्स रट रट के बैठे हुए हैं, ठीक है, बहुत से बच्चे जो सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स रट रट के बैठे हैं उनके लिए एक चीज़ होता है। देखिए, जब आप ऑब्जेक्टिव्स रट रट के बैठे हैं तो होता क्या है ना, आपके दिमाग में बहुत से क्वेश्चंस रहते हैं, बहुत से हौच-पौच रहता है क्वेश्चन। उसमें करना क्या होता है, जब कोई भी क्वेश्चन आता है ना तो एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, हमेशा अपने माइंड पे, अपने दिल से ज़्यादा अपने दिमाग पे बिलीव कीजिए। समझ जाइए, दिल हमेशा आपको धोखा देगा। अब मैं समझाता हूँ ये मैं क्यों बोल रहा हूँ। जैसे कोई भी आप क्वेश्चन मान लो एज एग्जांपल कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है, तो मतलब एज एग्जांपल मान लो ये एग्ज़ाम जो है अमेरिका में हो रहा है और वहाँ भी एक क्वेश्चन आया इंडिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है, तो ऑब्वियस बात है जैसे हमारे लिए थोड़ा सा डिफरेंट होता है दूसरे कंट्री के प्राइम मिनिस्टर, पीएम, प्रेसिडेंट को याद करना, वैसे ही उनके लिए इधर का याद करना डिफरेंट रहेगा। लेकिन अगर वो पढ़ रखे हैं तो उनके सबकॉन्शियस माइंड में बिल्कुल क्वेश्चन पढ़ते ही क्लिक हो जाएगा नरेंद्र मोदी, ठीक है। लेकिन फिर आप जब उस पर ज़्यादा डिटेल में उस पर ध्यान लगाने लगोगे तो दिमाग फिर आपका कंफ्यूज करेगा। तो हमेशा याद रखिए, अगर आपके लिए पढ़ा हुआ चीज़ है, अगर आपने उसको पढ़ रखा है, तो अगर आप जब उसको पढ़ेंगे ना, पढ़ते ही फर्स्ट एकदम फर्स्ट गो में आपको वो चीज़ दिमाग में क्लिक कर जाएगा। और जो फर्स्ट टाइम में ही जो आपका ऑप्शन दिमाग में हिट करे उसको टिक मारिए। मैं यही बोलूँगा, अगर आपको नहीं आ रहा है, है ना, एक होता है ना कि हाँ हमारा दिल बोल रहा है, दिमाग बोल रहा है ये होना चाहिए, दिल बोल रहा है वो होना चाहिए, नहीं, ऐसे सिचुएशन में दिल का सुनिए। एक तो ये चीज़ हो गया। दूसरा चीज़ देखिए, टोना टोटका लोग बड़ी बिलीव करते हैं, होना भी चाहिए, लेकिन टोना टोटका भी तभी काम आएगा भाई जब अगर आपने मेहनत किया हुआ है तो। हाँ, अगर आपने मेहनत किया है तो फिर टोना टोटका डेफिनेटली करिए। देखिए सीधी सीधी बात है, वो आप हर वो चीज़ करिए जिससे आपके दिल को सेटिस्फैक्शन मिलता है, संतुष्टि मिलता है। Moral of the story is कि आपका दिल शांत रहेगा, संतुष्ट रहेगा, तो आपका आत्मा भी शांत चित्त रहेगा और आप अच्छा काम करेंगे। तो आपको अपने दिल को संतुष्ट रखना है। अगर आपका मन कर रहा है कि हाँ भाई हम जाके परसों एग्ज़ाम, मतलब संडे के दिन एग्ज़ाम है, मान लो सेकंड शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम है और आपको मन कर रहा है, मान लो आप मुजफ्फरपुर से बिलोंग करते हो, मैं मुजफ्फरपुर से बिलोंग करता हूँ, आप मुजफ्फरपुर से बिलोंग करते हो, आपका मन कर रहा है हम देवी मंदिर, हमारे यहाँ मुजफ्फरपुर में काफ़ी एक बहुत ही अच्छा और प्यारा सा मंदिर है, देवी माता का मंदिर है, देवी मंदिर उसको हम लोग बोलते हैं। तो आपको मन कर रहा है वहाँ पर जाके एक बार हम माथा टेक के आएँ, दर्शन करके आएँ, डेफिनेटली जाइए, बिल्कुल जाइए। लेकिन अगर आपने पढ़ाई किया ही नहीं है, अब जाओ वहाँ पे जाके आप पाँच सौ एक रुपये का चढ़ावा चढ़ा दो, पचास नारियल फोड़ दो, इक्यावन नारियल को है ना तोप समझ के इक्यावन तोप की इक्यावन नारियल की सलामी दो, पास नहीं होने जा रहे हो भाई, पढ़ना पड़ेगा, ठीक है।
लोड नहीं लेना है। दूसरा चीज़, एग्जामिनेशन सेंटर पे जब जाइए, एग्जामिनेशन सेंटर पे जाके सबसे पहले एक काम करिए, कोई ज़्यादा बड़ा चीज़ नहीं है, दस रुपये वाला डेयरी मिल्क खरीदिए, ठीक है। डेयरी मिल्क खरीदिए क्योंकि उसमें जो है ना एक्चुअल वो चॉकलेट होता है, वो ओरिजिनल चॉकलेट होता है, उसको खरीदिए और प्रॉपर अच्छे से वो खा जाइए। दस वाला हो, बीस वाला हो, तीस वाला हो, जो भी आपका मन करे वो लीजिए खाइए। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एग्जामिनेशन सेंटर में एनर्जी की और माइंड अलर्टनेस की काफ़ी ज़रूरत होती है। तो आप सभी जानते हो कि चॉकलेट जो होता है आपके बिल्कुल एनर्जाइज्ड करता है और आपके माइंड को अलर्ट करता है। चॉकलेट डेफिनेटली खाइए, उससे आपका माइंड जो है बिल्कुल अलर्ट मोड में रहेगा, ठीक है। एग्जामिनेशन सेंटर जाने से 10-15 मिनट पहले, 10 मिनट पहले खा लीजिए, फिर अंदर जाइए। अगर अलाउ करते हैं तो ले जाइए एक अंदर में, और बस पेपर आए उस टाइम में आप खा लीजिए। अगर अलाउ करते हैं तो, मतलब मैं इस पर श्योर नहीं हूँ, कहीं अलाउ करते हैं कहीं नहीं करते हैं, अलग अलग अपना क्राइटेरिया है, तो उनके हिसाब से अपना देख लीजिएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं यही बोलूँगा कि देखिए अब रह गया है तीस घंटे के आसपास का समय, तो बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए, मौज मनाइए। मैं यही बोलूँगा, मौज कीजिए, दोस्तों के साथ जाइए, घूमिए फिरिए, खेलिए, ठीक है। थोड़ा सा रिलैक्स कीजिए खुद को, क्योंकि आपने पढ़ा है, आपने मेहनत किया है, और इस मेहनत करने के बाद अगर आपको डर लग रहा है वो लाजमी है, वो जायज़ है, कॉमन सी बात है, वो सबको लगता है जिन्होंने भी पढ़ा है। अगर सॉरी जो पढ़ा ही नहीं है उनको क्या ही टेंशन होगा, तो अगर आपने पढ़ा है वो टेंशन होगा। और एक और बात, लास्ट टाइम है, आप आज और कल ये दो दिन आप कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने का ना सोचें, कुछ भी फालतू नहीं पढ़ें। मैं बस इतना ही बोलूँगा कि current affairs, current affairs में तीन चार पाँच ऐसे टॉपिक्स हैं जो आप उसको देखिए, वहाँ से आपके पाँच छः क्वेश्चन लड़ जाएंगे। ये current affairs ऐसा चीज़ है कि यहाँ से आप आउटपुट ले सकते हैं लास्ट टाइम में, और लास्ट टाइम में एग्जाम से जस्ट पहले पढ़ के जाएंगे तो दिमाग में बना भी रहता है, चिपका भी रहता है। देखिए दो तीन चीज़ मैं बता रहा हूँ, सुन लीजिए, वो पढ़ के जाइएगा। पहला है रैंकिंग्स, मिलिट्री एक्सरसाइज। तीसरा है देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, अभी नई नई नियुक्तियाँ जो हुई हैं, कैबिनेट फेरबदल हुआ है, वो देख लीजिएगा। एंड then after आप देख लीजिएगा हमारे जितने भी गवर्नर्स हैं, जो न्यू अपॉइंटमेंट है गवर्नर्स के, और वैसे भी 28 के 28 स्टेट के और जो अपने आठ यूटी हैं, उन सब के सारे के सारे लिस्ट आप देख लीजिएगा गवर्नर्स के, बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ से आएंगे। ये हो गया। लूसेंट खोल के आप एक बार देख लीजिएगा, डेफिनेटली ही देखिएगा, 200% देखिएगा, वहाँ से क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। कंट्री और कैपिटल और मुद्रा भी देख लीजिएगा साथ में, यहाँ से एक क्वेश्चन आपका आएगा ही आएगा। तो ये तीन चार चीज़ जिस पे आप अभी लास्ट टाइम में थोड़ा सा रैप अप कर सकते हैं। और अगर मैं और भी कुछ डिटेल में जाऊँ तो देखिए लूसेंट से ही उठा लीजिएगा, एसेंट में चले जाइएगा, एसेंट में सोलह महाजनपद, उनके सारे राजधानी वगैरह ये सब देख लीजिएगा। और वो देखने के बाद हाँ वो देखने के बाद महाजनपद वगैरह, राजधानी ये सब देख लिए। उसके बाद कितना जो ये बौद्ध सम्मेलन वगैरह हुए हैं, ठीक है, चार हुए हैं, चारों का देख लीजिएगा उस समय में कौन अध्यक्ष था, किसके शासनकाल में हुआ, ठीक है। सारा बॉक्स बना के दिया हुआ है साइड में, आप आराम से उसको देख सकते हैं, कोई बड़ा चीज़ नहीं है, डेफिनेटली ही इसको देख लीजिएगा। और अगर मैं बोलूँ कि और आपको क्या ही देखना है लास्ट टाइम में, तो लास्ट टाइम में बस आप इतना पहले कर लीजिए, इतना रैपअप कर लीजिए। अगर इतने के बाद अगर पास समय बचता है, अगर आप मान लेते हैं अभी आराम से ये इतना चीज़ जो मैं बोला हूँ आप आराम से चार घंटे में कर सकते हैं, ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है। अगर ये आप कर लेते हैं तो कल के दिन में बस इतना ही बोलूँगा, एक बार फिर से वो जितने भी रैंकिंग्स वगैरह हैं, इंडेक्स हैं, रैंकिंग्स हैं, मिलिट्री एक्सरसाइजेज हैं, है ना, करंट में जो है ये सारे जितना भी मैं बोला हूँ उसको आप देख जाइए और उसका कल रिवीजन एक बार कर जाइएगा, ठीक है। और उसके बाद अगर इसके बाद भी अगर आपका दिल हो और मैं करूँ और पढ़ूँ, तो बस आपने नया नया सा जो भी प्रैक्टिस सेट लिया हुआ है ना, eduteria का लिया होगा, प्लेटफॉर्म का लिया होगा, उसमें आपको अभी सेट अब नहीं लगाना मेरे भाई, सेट अब लगाने का समय गया, अब आपको सेट नहीं लगाना, आपको करना क्या है, बस सीधा पीछे से आंसर देखिए, टिक लगाते चले जाइए, सब में रैंडमली टिक लगाते चले जाइए और सबको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में पढ़ते हुए चले जाइए। उससे होगा क्या, कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा आप एमसीक्यू करेंगे, वहाँ से भी क्वेश्चन आपके फंसेंगे। यहाँ अब आपको डिटेल नहीं लेना है, आपको पूरी जानकारी नहीं लेनी है, आपको घुस के नहीं पढ़ना है, नहीं, आपको बस क्या करना है, अभी ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या देखना है तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखने हैं, तो आप ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देख सकते हैं। तो चलिए आज की इस video में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये जो टिप्स एंड ट्रिक्स हैं आप इसको डेफिनेटली ही फॉलो करेंगे और फॉलो करिए। और एग्ज़ाम कैसे जाता है ये आके आप लोग एग्ज़ाम के बाद डेफिनेटली कमेंट करके बताइएगा video के नीचे, ठीक है। आपका इंतजार रहेगा कमेंट का। और कल फिर मैं एक छोटा सा और एक बात है जो कल के दिन ही मैं बताऊंगा, कल video आएगी फिर से, तो ये वाला video ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि जितने बच्चे डिप्रेस्ड हैं, टेंशन में हैं, उनका थोड़ा सा टेंशन रिलीज़ हो, ठीक है। Best of luck.